नमस्कार साथियों, SUCHNA KRANTi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Sheelendra Kumar. साथियों, जो पिछले वीडियोस बनाए वो आपको बेहद पसंद आए, उम्मीद है आ, ऐसे ही आप सभी लोगों का प्यार मिलता रहेगा। साथियों, अभी आ, बहुत ही ज़्यादा एक गर्व की खबर है कि हमारे देश भारत की महिला क्रिकेट टीम ने अंडर 19 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को जीत लिया है और फाइनल में England को मात दी। तो आज का यही हमारा टॉपिक है, इस पर विस्तृत रूप में हम चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और चैनल पर यदि नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं आज का topic. ICC under 19 T twenty world cup के फाइनल में भारत की Archana Devi ने England की रेयान मैकडोनाल्ड का हैरत अंगेज कैच पकड़कर सबको चौंका दिया। भारतीय महिला क्रिकेट टीम के लिए शायद ये उन्नीस सौ तिरासी जैसा लम्हा है। कपिल देव की कप्तानी में भारत ने वर्ल्ड कप जीता और उसके बाद भारतीय क्रिकेट हमेशा के लिए बदल गया। तो क्या ये महिला क्रिकेट के लिए भी टर्निंग पॉइंट होगा? ये एक बड़ा सवाल है। तो मुझे लगता है कि जी हाँ, वो लंबा इंतजार खत्म हुआ। भारतीय महिला क्रिकेट के लिए 29 जनवरी की तारीख खास बन गई। सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड पर अपना नाम लिखने वाली लड़की Shaifali Verma ने अपनी टीम को वर्ल्ड चैंपियन बना दिया। कोच नूशीन अल खदीर उस टीम का हिस्सा थीं जो 18 साल पहले फाइनल में पहुंचकर खिताब नहीं जीत पाई थीं। वो कसक अब मुस्कान में तब्दील हो गई है। भारतीय महिला क्रिकेट टीम पहली बार वर्ल्ड कप चैंपियन बनी है। कई बार खिताब के पास पहुंचकर चूक गई थीं, वो दर्द कैसा होता है आप समझ सकते हैं। 2005 में भारत वनडे वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचा था, मगर ऑस्ट्रेलिया से अट्ठानवे रन से हार गया था। साल 2017 में वनडे विश्व कप के फाइनल में England ने भारत को हरा दिया था। 2020 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में फाइनल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत पिचासी रन से हार गया था। पिछले साल कॉमनवेल्थ गेम्स में भी भारतीय टीम खिताब नहीं जीत सकी थी। रविवार को लड़कियों ने फाइनल का जिंक्स तोड़ दिया। जूनियर टीम ने सबका बदला ले लिया, वो भी प्रतिद्वंदी को रौंदते हुए। महिलाओं का ये पहला ही अंडर 19 वर्ल्ड कप था और भारतीय लड़कियों ने कमाल कर दिया। Shaifali Verma और पूरी अंडर 19 महिला क्रिकेट टीम इसके लिए बधाई की हकदार है। दक्षिण अफ्रीका के पोचेफस्ट्रॉम में खेले गए पहले आईसीसी महिला अंडर 19 वर्ल्ड कप खिताब पर भारत ने कब्जा जमाया। इस टूर्नामेंट में भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जरूर हारी थी, जबकि England की टीम टूर्नामेंट में अपराजेय रही थी, एक भी मैच नहीं हारी थी England की टीम। जाहिर है इतिहास और रिकॉर्ड दोनों England के साथ थे, मगर भारत की जबरदस्त गेंदबाजी और शानदार क्षेत्र रक्षण के सामने England के मंसूबों पर पानी फिरता चला गया और तैयारियां धरी की धरी रह गईं। दोनों टीमों ने फाइनल के लिए कोई बदलाव नहीं किया था। England ने सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया तो भारत ने न्यूजीलैंड को 8 विकेट से हराया था। फाइनल उसी पिच पर खेला गया जिस पर दोनों टीमों ने सेमीफाइनल खेला था। भारत ने टॉस जीतकर गेंदबाजी का फैसला किया। भारतीय गेंदबाजों ने पिच पर कहर बरपा दिया। तेज गेंदबाज Titas Sadhu, off spinner Archana Devi और लेग स्पिनर पार्श्वी चोपड़ा के सामने England ने मानो घुटने ही टेक दिए। लगातार दूसरे मैच में England की बल्लेबाजी लड़खड़ा गई। England की टीम 18वें ओवर की पहली गेंद पर 68 रन पर ही ढेर हो गई। अब जब 68 रन पर कोई टीम ढेर होती है तो जीत की खुशबू तो वहीं से आने लगती है। भारत की ओर से तितास साधु, Archana Devi और पार्श्वी चोपड़ा ने क्रमशः 6, 17, 13 रन देकर दो-दो विकेट लिए। कप्तान Shaifali Verma, मन्नत कश्यप और सोनम यादव ने भी एक-एक विकेट लिया। पार्श्वी चोपड़ा की गेंद पर एक हैरत अंगेज कैच पकड़कर Archana Devi ने क्रिकेट फैंस का दिल जीत लिया। ये तो भाई छाई रही लगातार मैच में। England की हॉलैंड, हॉलैंड देश मत समझ लेना, हॉलैंड क्रिकेटर का नाम है, रियाना मैकडोनाल्ड गे, एलेक्सा स्टेनहाउस और सोफिया स्मेल तीन ही खिलाड़ी दहाई का आंकड़ा छू पाई। भारत की ओर से Shaifali Verma और श्वेता सहरावत ने पारी की शुरुआत की। शेफाली ने 11 गेंद में 15 रन बनाए और दूसरी ओपनर श्वेता सहरावत ने 6 गेंद में 5 रन बनाए और दोनों पवेलियन लौट गईं। मगर भारत ने 14 ओवर में ही इस लक्ष्य को हासिल कर लिया, क्योंकि लक्ष्य कोई खास बड़ा नहीं था। आगामी 10 फरवरी से सीनियर महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप भी खेला जाना है। शायद इसीलिए England की 3 सीनियर खिलाड़ी इस मैच को देखने के लिए खास तौर पर पहुंची थीं। टूर्नामेंट कई लिहाज से दिलचस्प रहा। पहले मैच में बांग्लादेश ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर तहलका मचा दिया। रवांडा की टीम पहली बार वर्ल्ड कप में खेली और सबको उसने प्रभावित किया। दक्षिण अफ्रीका की मैडसन लैंड्समैन ने एक और रवांडा की हेनरेट इस्मवे ने दो हैट्रिक लगाई। जाहिर है महिला क्रिकेट का स्तर और लोकप्रियता की ओर बढ़ता जा रहा है। अंडर 19 महिला भारतीय क्रिकेट में गुर्बत से शोहरत की कई कहानियां हैं। दिल्ली से 70 किलोमीटर दूर रोहतक की 15 साल की एक लड़की जिसे क्रिकेट का अगला सुपरस्टार कहा जा रहा था, जिसमें क्रिकेट को लेकर जुनून इस कदर था कि कई बार लड़कों की वेशभूषा में लड़कों का मैच खेलाती थी। पिता ने इसीलिए बेटी के बाल छोटे करा दिए थे। आर्थिक परेशानियों से जूझ रहे स्वर्णकार पिता बेटी के जरिए अपना ख्वाब पूरा करना चाहते थे, लिहाजा सारी ताकत बेटी के पीछे झोंक दी थी। इस लड़की का नाम था Shaifali Verma. तब ये लड़की वेस्टइंडीज से तहलका मचाकर लौटी थी। सचिन तेंदुलकर का सबसे कम उम्र में अर्धशतक बनाने का रिकॉर्ड 30 साल पुराना रिकॉर्ड जो था उसे इसने तोड़ दिया। उसके कोच अश्विनी कुमार का कहना था कि लड़के स्ट्रोक मेकिंग 14-15 साल में कर पाते हैं, मगर ये 11-12 साल की उम्र से ही स्ट्रोक मेकिंग करने लगी थी। कोच इसे गॉड गिफ्टेड कह रहे थे। शेफाली का प्रदर्शन देखते हुए कोच उसे लड़कों के साथ खिलाने लगे। बाकी इतिहास है। Shaifali Verma दो विश्व कप के अलावा पिछले साल बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों की रजत पदक विजेता का भी हिस्सा थीं। वहीं फाइनल में दो विकेट और एक जबरदस्त कैच पकड़ने वाली Archana Devi की भी कहानी कम संघर्ष भरी नहीं है। उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले के रतईपुरवा गांव की Archana Devi की इस सफलता के पीछे उनकी जिद्दी मां सावित्री देवी का हाथ है, जो तमाम फफ्तियों तानों के सामने बेटी को क्रिकेटर बनाने की जिद पर अड़ी रहीं। कैंसर से उनके पति की मौत हो गई तो उन्हें डायन तक कहा गया, मगर अब शेफाली और अर्चना के घर पर जश्न मन रहा है और इस जश्न में वे भी लोग शामिल हैं जो कभी ताने मारते थे। वहीं फिरोजाबाद की ऑलराउंडर सोनम यादव बाएं हाथ की स्पिनर बॉलर और दाएं हाथ से बल्लेबाजी भी करती हैं। सोनम पांच बहनों में सबसे छोटी हैं। पिता कारखाने में मजदूरी करते हैं। सोनम की क्रिकेट में दिलचस्पी को देखते हुए उसके पिता ने दो समय मजदूरी की।
इन युवा खिलाड़ियों ने दिखाया कि भारत में सचमुच महिला क्रिकेट बदल रहा है। इन क्रिकेटरों की छोटी सी किंतु संघर्ष भरी जो कहानी मैंने आपको बताई, उम्मीद है आप उससे कुछ सीख लेंगे। जो भी अभी युवा हैं वो उससे ज़रूर कुछ ना कुछ सीखेंगे और हम सभी के लिए ये गर्व की बात है कि इन छोटी-छोटी लड़कियों ने देश का नाम रोशन कर दिया। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आपके अपने इस चैनल SUCHNA KRANTi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें कोई भी राय देना चाहते हैं या इस वीडियो के बारे में कुछ बताना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आपका स्वागत है। अवश्य दो शब्द लिखिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।